आज के विरे में मैं आपके लिए बहुत ही सूपर पावफुल पांच ऐसी बॉंब सरम्स लेकर आए हूँ जो 10 टाइम्स जादा पावफुल है आपके स्किन में किसी भी टाइप के पिग्मेंटेशन को लाइटन अप करने के लिए अगर आपके फेस में आकने या पिंपल के के लिए जैनरली हम जब अपने फेस के लिए सिरम्स यूज करते हैं तो उनमें किसी भी टाइप का एक एक एक्टिव होता है तो बहुत ही पावफुल बॉंब से आपके किसी भी टाइप के पिग्मेंटेशन और माक्स को लाइटन अप करने के लिए और ग्लो को बूस्ट क को देखने से पहले अगर चैनल पर फर्स टाइम है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजे और एसे अमेजिंग माइंड ब्लोइंग विडियो देखने के लिए नोटिफिकेशन बेल आल पर ज़रूर प्रिस कर दीजेगा ना लेट्स गेट स्टार्टेट हाई फ्रेंड साम परीटी एंड वेलकम बैक टुम बाक टुम अगर आप सिर्म को रॉटल तरह से यूज़ करते हैं तो आप चाहे एक बॉटल दो बॉटल तीन बॉटल लगा लीजे वो सिर्म सापकी सिकिन पर बिल्कुल भी उस तरह से एफेक्ट नहीं करेंगी जिसे पर इस तरह से उनको करना चाहिए तो विडियो में मैंने आपको बहुत ही इंपोर्टेंट बातें बताई हैं जो शायद बहुत से लोगों को नहीं पता है वो सिर्म्स को रॉंग तरह से यूज़ कर रहे हैं तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा अगर आप उसी तरह से सिर् करते हैं तो ट्रस्ट मी यह सिर्म्स 10 टाइम्स नहीं 100 टाइम्स ज्यादा एफेक्टिव होंगे अपकी स्किन के लिए तो नौ लेट्स गेट स्टार्ट इट इस पिल्ग्रिम 2 परसंट आलफा अब्यूटन एंद 3 परसंट वाइदमन सी सिर्म फोर स्किन ब्राइटनिंग ऑफ दरहे टेंग किशनञ अमेजिन सिर्म Анवाइजिंग इसमें दो बहुत ही पावफुल एक्टिव सकू यूस करके कंबायन करके सिर्म बनाई गई है आप यूटन आपकी स्किन में पिल्रींकल्स नीक एक सङ्टियां तो हैशिं comment करता है गलो को बूस्ट करती है और कि एजिंग के साइन्स को रिड्यूस करते हैं और स्किन टाइप से सबसे अच्छी बात है चेमिकल्स नहीं है नो पारबन, नो शलफेट, नो मिनरल ओयल बिल्कुल भी हाश केमिकल्स नहीं है बहुत ही सेफ आपकी स्किन के लिए डेमाटलोजिकली टेस्टेड है तो इस वन सिर्म यूशूद डेफिनली ट्राइप नो नेक्स्ट सिर्म इस फ्रॉम इस फ्रॉम्स फ्रॉम्स प्लम्स नि लेकर, पिग्मेंटेशन से लेकर, ब्राइपनेस से लेकर हर चीज के लिए अमेजिंग इंग्रेडिन्ट होता है राइस वोटर के साथ में इसमें यूश किया गी है नायसेनमाइट को तो नायसेनमाइट अक्ने मार्क्स, पिंपल मार्क्स किसी भी टाइप के मार्क्स को ल All Skin Types है, Best Thing is कि Plum के सारे Products Toxin Free, Chemical Free, Mineral Free, Paraben Free, Sulfate Free होते हैं तो आप की Skin के लिए बिल्कुल Safe Serum है तो यू शुड़ टेफनिटली ट्राइट दिस Products आपके पिंपल और एकने के Marks हैं तो आपके लिए अमेजिंग सरम है अब जो next Serum है वो मेरी Recent Favorite Serum है अगर आप मेरे वीडियो को फॉलो करें हैं तो आपको पता होगा, यह है डॉटन कीकी 10% वाइटमिन C, वाइटमिन E और 5% नायस अनमाइड सिरम, अगर आपकी स्किन ड्रा है, आपकी स्किन को ग्लो चाहिए, और आपकी स्किन में आप चाहते हैं कि मार्क्स लाइटन अप हो अनिवन स्किन टोन है, तो वो एवन हो, तो यह एक माइट ब्लो इंग सिरम है, एक कम्प्लीट पाकेज है आपके लिए, इस सिरम में वाइटमिन C 10% यूज किया गया है, 5% नायस अनमाइड यूज किया गया है, यह दोनों ही एक्टव सापकी स्किन में पिग्मेंटेशन और माक्स को टागेट करते हैं, आपके स्किन में वाइटमिन E अमेजिंग ग्लो को बूस्ट करती है, तो बहुत ही अच्छी सिरम है, अगर आप एजिंग को रिद्यूस करना चाते हैं, एजिंग के साइन्स को रिद्यूस करना चाते हैं, माक्स को लाइटन अप करना चाते तो this is one product I will highly highly suggest अब जो next serum है वो doctor's technology पर based है जब भी आपके कभी भी pigmentation होता है tanning जादा हो जाती है, marks हो जाते है, sports हो जाते है तो आप doctors और dermats के पास जाते है वो basically जादा तर आपको जो cream suggest करते हैं वो होती है kojic acid creams for example koji care इन creams में kojic acid होता है जो आपके skin में two layers तक के pigmentation को lighten up करता है तो जो next serum है वो है derma ko say this is derma ko 2% kojic acid, arbutin and niacinamide serum तीन powerful actives को use करके एक skin brightening serum create करी गई है यह water based है, बहुत ही जल्दी आपके skin में penetrate होती है इसमें 2% kojic acid को use किया गया है kojic acid 4% तक आपके skin के लिए absolutely safe माना गया है इसमें arbutin है, जो आपके pigmentation को lighten up करता है और niacinamide है, यह तीनों ही actives आपके skin को bright करेंगे आपके skin में अगर tanning है उसको light करेंगे, marks को reduce करेंगे तो यह serum आपको definitely try करना चाहिए अगर आप किसी भी type के marks या spots या even tanning को face कर रहे हैं now next serum is from deconstruct यह serum भी बहुत ही amazing serum है इसमें 2 actives को use किया गया है जिन दोनों की percentages काफी जादा अच्छी है 2% arbutin arbutin आपके skin में 8 spots, sun spots, marks को lighten up करता है और 5% niacinamide को use किया गया है तो niacinamide आपके acne marks, pimple marks, tanning इन सब को lighten up करता है तो basically अगर आप tanned हो गए है basically अगर आपकी skin dull हो गई है, pigmented हो गई है और आप चाहते हैं कि आप उसको instantly clear करें तो यह बहुत ही amazing serum है तो you should definitely use this serum now सबसे important point most important point is this कि आप serum को choose कैसे करेंगे आपको मैंने 6 serums बताई है I have made other videos also on serums related to dry skin, related to other things तो आपको basically serum choose करने के लिए सबसे importantly यह देखना है कि आपका concern क्या है अगर आपकी skin में acne और pimple के marks है तो आपके लिए niacinamide serums बहुत अच्छी होती है तो ऐसी serums जिसमें niacinamide की efficacy या percentage जादा हो आपको वो serum choose करनी चाहिए अगर आपकी skin में थोड़े बहुत wrinkles और lines develop हो रहे है और आपकी skin में glow नहीं है brightness बिल्कुल नहीं है तो आपको vitamin C serums choose करनी चाहिए विकोज यह आपकी skin में collagen को boost करती है आपकी skin में lines को reduce करती है और आपकी skin में glow तो amazing देती है तो you should go for vitamin C serums if you have melasma, hyperpigmentation, age spots तो arbutin बहुत ज़्यादा effective होता है ऐसे में आपको arbutin के efficacy जिसमें ज़्यादा है वो serums यूज़ करनी चाहिए और इस type से serums को आपको choose करके अपनी skin concern के लिए यूज़ करना चाहिए secondly, serums की bottles को हमेशा air tight tightly बंद करना चाहिए कई बार हम serums निकालते हैं, use करते हैं half the way उसको बंद करते हैं और ऐसे ही रख देते हैं जिसकी वज़े से थोड़े ही दिनों में वो अपनी efficacy हो देती हैं और फिर वो effective नहीं होती है आपकी skin के लिए तो serums को हमेशा tightly बंद करना चाहिए thirdly serums चाहे कोई भी हो आपको हमेशा उनको अपनी drawer के अंदर रखना चाहिए dark place में रखना चाहिए ऐसी place में नहीं रखना चाहिए जहां पर direct sunlight आती है या even indirect sunlight आती है place गरम होती है तो ऐसी places में आपको serums नहीं रखने चाहिए next अगर आप serums लगा रहे हैं लेकिन आप sun में जा रहे हैं या आप serums लगा रहे हैं और उसको sunscreen से top up नहीं करें तो कोई फाइदा नहीं होगा serums अगर आप लगाते हैं और ऐसे ही धूप में निकल जाते हैं तो sun आपकी serum को काम ही नहीं करने देगा उल्टा आपकी skin को damage करेगा तो always top up your serums with a moisturizer and a sunscreen lastly अगर आप serums इसलिए यूज़ कर रहे हैं कि आपको acne के marks reduce करने हैं या आपको hyperpigmentation reduce करना है तो मैं बोलूँगे कि always top it up with a double layer मतलब एक बार serum लीजिए all over face में लगाईए इसके बाद में जो target areas हैं आपके वहाँ पर एक या दो drops वापस से लगाईए थोड़ी देर के लिए उसको यह से डाप करिए और उसके बाद में 30 seconds के बाद में वहाँ पर आप अपना चाहिएगा बेल आइकन ओल पर हिट कर दीजिएका वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएका अगर तोड़ा सा भी helpful लगा है तो थांक यू सो वेरी मच पर वाचिंग सी सून इन में नेक्स्ट वीडियो